नमस्कार सभीकों, स्वागत आपका कॉमेट सर्वेसे चैनल में, जैसा कि आप मैंसे कई लोग जानते हैं, कि मैंने हैदराबाद में कॉमेट स्टेटी सेंटर कई सालों से चला रखा है, जहां उतराखंड के कई जीलों से और देश के अन्य रिमोट एरिया से भी स्टूडें और इन स्टूडेंट्स को एक controlled और disciplined environment में रखते हुए, तब तक free coaching प्रवाइड किया जाता है, जब तक कि इनका career सेट नहों जाए, हैदराबाद में कॉमेट का successful track record को देखते हुए, हम पिथोरागड में भी कॉमेट स्टेटी सेंटर शुरू करने जा रहे हैं, पर्टिकुलरी पिथोरागड में और उत्तराखंड के पहाड़ी जिलों में कॉमेट स्टेटी सेंटर शुरू करने के कई कारण और advantages नजर आते हैं, जैसे कि सबसे पहला कारण, कई parents ऐसे हैं, जो अपने बच्चों को पढ़ाने की खातिर, अपना गाओ, अपनी खेती बाड़ी, सब कुछ छोड़ कर city में बहुत महंगे में रहने को मजबूर हो जाते हैं, जो कि पलायन का एक सबसे बड़ा कारण भी है, तूसरा कारण, city में रहते हुए, parents अपने बच्चों को हर subject के लिए महंगे महंगे tuition में बच्चों को भेजने के लिए मजबूर हो जाते हैं, तूसरा कारण, क्योंकि यहां का education system, career development को बिल्कुल भी ध्यान में नहीं रखता है, इसलिए city में रहते हुए भी और यहां के schools में पढ़ते हु बच्चों के अंदर career development को लेके zero knowledge रहता है, चौथा कारण, सभी बच्चे जो यहां पर PG's में और hostels में रहते हैं, वह अपने career का सबसे महत्तपूर्ण समय यूहीं waste करते हैं, जो कि यहां का माहौल को भी बहुत ज्यादा बुरा असर करता है, अता, मेरे विचार में, अग पितोरगर जैसे city में भी comet study center खोला जाए, तो यह सारी problems solve हो सकते हैं, जैसे कि parents के पास एक option रहेगा कि अपने बच्चों को comet का disciplined और controlled environment है, वहां रखकर अपने बच्चों को पढ़ा सकते हैं, खुद अपने गाउं की वापशी कर सकते हैं और अपनी खेतिवारी सभाल सकते हैं, दूसरा, क्यूंकि comet में daily सुबह और साम बच्चों को coaching provide किया जाता है, इसी लिए parents को coaching के नाम पर जो extra खर्चे हैं, उससे भी राहत मिलेगी, तीसरा, क्यूंकि comet में हम सबसे पहले बच्चों की जो qualities हैं, जो abilities हैं, उसको identify करते हैं, और बच्चों की जो qualities और abilities हैं, उस प्रोसेस को follow करते हुए, अगर हम class 6 और 7 में ही students के skills और abilities को identify कर लें, और class 6 और 7 से ही उनको, उनके interest के मुताबिक NDA, Army, Air Force, Navy के exams, IIT, NEET और SSE जैसे competitive exam के लिए, अगर इनको पहले से ही तैयार किया जाए, तो सवाब होई है कि जब यह class 12 पास आउट करेंगे, तब तक यह student different competitive exams के लिए काफी हद तक prepare हो चुके होंगे, एक और problem, क्योंकि यहां के schools, English communication और student का overall development पर बिल्कुल ध्यान नहीं देते, और घर में भी ऐसा माहल नहीं रहता कि बच्चे का overall development पर focus किया जा सके, इसी के चलते है, comment में, daily English speaking classes, group discussion, presentation, और soft skills से related जो session है, यह बच्चों के overall development औ और अच्छे भोईशी के लिए बहुत ही ज़्यादा useful सावित होगा, एक और major problem जिसमें comment study center का concept बहुत ही useful सावित हो सकता है, जैसा कि सभी school class 12 तक बच्चों को पढ़ा कर बच्चों को उनके किस्मत के वरोशे छोड़ देते हैं, किसी भी school को उसके बाद बच्चों का career को लेकर कोई भी concern नहीं रहता है, comment study center यहाँ पर बच्चों के लिए बहुत बड़ा बर्दान सावित होता है, क्योंकि comment का already है जो हमने center बना रखा है, वहाँ पर बच्चों को हम तब तक guidance देते हैं, तब तक coaching देते हैं, जब तक कि उनका career set नहीं हो जाता है, और यही process उन study center की शुरुवात करने जा रहे हैं, अगर आप अपने बच्चों को पिथोरागड के study center में रखने में interested हैं, तो आप हमें contact कर सकते हैं, साथ ही इस message को अपने सभी relatives और अपने groups में share कीजिए, so that सभी comments study center का लाव उटा सकें, दन्यवाद